हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे E N women's versus P P K women's, यानी कि इंग्लैंड वुमेन्स और पाकिस्तान वुमेन्स के बीच में जो सेकंड T20 मैच खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो कंप्लीट वॉच करना। एक चीज़ आपको बता दूं दोस्तों, देखो ये मैच का मैच नहीं खेला जाएगा भाई, ये वुमेन्स का मैच है, ठीक है। और वुमेन के मैच में आपका जो टीम सिलेक्शन की अप्रोच रहेगी वो थोड़ा सा डिफरेंट रहेगी मेन्स के मैचेस से। तो इस मैच में आप लोग किस प्रकार अपने ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन करके चलोगे, कौन से आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे, कौन से प्लेयर को आप लोग अपनी टीम में डिफरेंशियल पिक में यानी कि भाई ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में ट्राई कर पाओगे, चाहे वो आपकी स्मॉल लीग की टीम की बात हो या फिर आप लोग अपनी ग्रैंड लीग की टीम में आप लोग कौन से प्लेयर को डिफरेंशियल यानी कि ट्रम्प कार्ड में ट्राई करके चलोगे, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट और ये सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है। कौन से ग्यारह प्लेयर आपकी टीम में आने चाहिए, किसको अपनी टीम में कैप्टनसी पे रखोगे भाई, किसको अपनी टीम में वाइस कैप्टनसी पे रखोगे, ये चीज़ इस मैच में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि वुमेन्स का मैच है और आपको ये पता होना चाहिए कि कब कौन सी सिचुएशन में आपको कौन से प्लेयर को अपनी टीम में कैप्टनसी या फिर वाइस कैप्टनसी करके चलनी है। नॉर्मली देखोगे अकॉर्डिंग टू सिलेक्शन बेस चलोगे तो शायद आपको उतना चीज़ें बेनिफिशियल ना जाए, लेकिन भाई अगर मैच की सिचुएशन को रीड करके आप लोग अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी पिक करोगे ना, स्पेशली वुमेन्स के मैच में, तो वो चीज़ कहीं ना कहीं आपके फेवर में जा सकती है और आपको अच्छी खासी अमाउंट यहाँ पे विन करवा सकती है। तो एक एक चीज़ के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी, सभी प्लेयर के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवाई जाएगी, कब कौन से प्लेयर्स को रखोगे। तो वीडियो आपको स्किप नहीं करनी, कंप्लीट वीडियो देखना दोस्तों। पहले T20 की बात करें, इंग्लैंड वुमेन्स यहाँ पे ऑलरेडी मैच को विन कर चुकी है, लेकिन एक बार फिर से बता दूं यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की जो टीम रहेगी ना, अगेन आपको इस मैच में फिर से फेवरेट देखने को जरूर मिलेगी। मतलब सत्तर परसेंट मैच को विन करने के चांसेस इंग्लैंड वुमेन्स के मिलेंगे, तो भाई तीस परसेंट में केवल आपको पाकिस्तान वुमेन्स को लेके चलना है। इस मैच में किस प्रकार अपना टीम सिलेक्शन रहेगा वो आगे डिस्कस किया जाएगा। सबसे पहले दोस्तों चैनल पर नए होते हैं और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस के वीडियोस आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपना प्यार और समर्थन जरूर बनाए रखना। Telegram Channel का लिंक आपको नीचे comment सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में पिन comment है, वहां पे मिल जाएगा, क्लिक करके टेलीग्राम को जरूर से आप लोग ज्वाइन कर लेना। कोई भी अपडेट्स होंगे टॉस होने के बाद, फाइनल टीम में लास्ट मोमेंट पे कोई भी चेंजेस वगैरह किए जाएंगे, आपको सारी अपडेट आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे अपडेट की जाएंगी। तो comment सेक्शन में लिंक है दोस्तों, फटाफट जी, और सबसे पहले तो आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। अब यहाँ से बात करते हैं मैच के बारे में। सबसे पहले वेन्यू की बात करें तो काउंटी ग्राउंड नॉर्थहैम्पटन के वेन्यू पे मैच खेला जाएगा, मतलब इंग्लैंड के सरफेसेस के ऊपर आपको ये मैचेस देखने को मिलेंगे। अच्छा विकेट रहेगा बैटिंग के सरफेस का, अगर उससे पर्पज से देखा जाएगा तो बैटिंग को सपोर्ट यहाँ पे डेफिनेटली आपको देखने को मिलेगा। बट एक चीज दोस्तों आपको ध्यान में रखना है, देखो यहाँ पे दो कंडीशंस बनेगी, या तो भाई इंग्लैंड वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करने उतरे या फिर भैया पाकिस्तान वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करने उतरे, ठीक है। दोनों कंडीशंस के अंदर आपका टीम सिलेक्शन टोटली डिफरेंट बनेगा, ये ध्यान में रखना। और ये चीज आपको कोई भी नहीं बताएगा, मैं आपको जेन्युइनिटी के साथ में चीजें क्लियर करके चलूंगा। अब देखो इंग्लैंड वुमेन्स ने क्या किया कि लास्ट मैच में पहले बल्लेबाजी करी और एक सौ तिरसठ रन करे, चेज करते हुए पाकिस्तान की टीम सिर्फ एक सौ दस रन के स्कोर पे पूरी टीम ऑल आउट होकर चलेगी। अब इस मैच में अगर बाई चांस मान लीजिए पाकिस्तान वुमेन्स की टीम ने पहले बल्लेबाजी करी तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम एक सौ बीस से एक सौ तीस का स्कोर आप लोग एक्सपेक्ट करके ही अपना टीम सिलेक्शन करोगे, क्योंकि देखो इससे ज़्यादा स्कोर मेरे अकॉर्डिंग शायद पाकिस्तान वुमेन्स ना कर पाए। और इंग्लैंड वुमेन्स के फिर जो मेन गेंदबाज है, यानी कि जो पूरे चार चार ओवर करेंगे, वो सारे गेंदबाज उठा के आपको टीम में बैक करने हैं। और टॉप ऑर्डर के इंग्लैंड वुमेन्स के जो प्लेयर रहेंगे ना बैटिंग सेक्शन की, वो आपको अपनी टीम में रखनी है। लेकिन अगर इंग्लैंड वुमेन्स की टीम पहले बल्लेबाजी करने उतरेगी तो भाई आपको गेंदबाजी पे थोड़ा सा चीज़ें कॉम्प्रोमाइज़ करनी पड़ेंगी और फिर आप लोग थोड़ा सा बैटिंग पे एक्स्ट्रा फोकस करके चलोगे। कहने का मतलब मेरा सिर्फ इतना है, अगर इंग्लैंड वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करेगी 140 से 150 155 के स्कोर के एक्सपेक्टेशंस आप लोग कम से कम करके चलोगे, हो सकता है इससे बड़ा भी स्कोर बन जाए। लेकिन अगर पाकिस्तान वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करेगी तो वही स्कोर चलेगा भाई 120 से 130 के आसपास। तो इतने स्कोर के हिसाब से ही आपको अपना टीम सिलेक्शन करना है और दोनों कंडीशंस के अंदर आपका टीम सिलेक्शन टोटली डिफरेंट बनेगा, ये ध्यान में रखना, ठीक है। अच्छा विकेट रहेगा तेज गेंदबाजों के लिए, लेकिन देखो वुमेन का मैच है तो यहाँ पे स्पिन गेंदबाज जो रहेंगे ना वो एक बड़ा रोल प्ले करके जाएंगे लास्ट मैच की तरह। तो स्पिन गेंदबाजी को आप लोग कतई भी अवॉइड नहीं करोगे, ये चीज़ स्पेशली ध्यान में रखना। रेनी कंडीशन से बारिश के चांसेस बन सकते हैं और बारिश के चांसेस बनेंगे तो जब तक टॉस ना हो तब तक आपको कोई भी सिंगल कॉन्टेस्ट यहाँ पे ज्वाइन नहीं करना है। एवरेज स्कोर की बात करें पिछले पांच T20 का, जो कि लगभग 143 के आसपास है। लेकिन अगर इंग्लैंड वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करने उतरेगी, इसमें आप लोग 10-15 रन ऐड करके चलना, मतलब 160 155 तक का स्कोर डेफिनेटली जा सकता है। लेकिन पाकिस्तान वुमेन्स आएगी पहले बल्लेबाजी में, हो सकता है इससे 10 आपको कमी रन बनते हुए भी दिखे, तो ये ध्यान में रखोगे। हेड टू हेड की बात करें दोनों टीम्स के बीच में पाँच साल में छह मुकाबले हुए, जहां पे छह के छह मैच जो हैं वो इंग्लैंड वुमेन्स ने विन करे। और ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी पहले क्लियर कर चुका हूँ कि भाई इंग्लैंड वुमेन्स की टीम जो रहेगी वो इस मैच में फेवरेट टीम रहेगी। लास्ट के पांच मैच की फॉर्म देखोगे तो इंग्लैंड वुमेन्स ने चार मैच वोन करे, जबकि पाकिस्तान अपना सिर्फ एक ही मैच यहाँ पे वोन कर पाई है। तो वेन्यू से रिलेटेड सिर्फ आपको इतनी चीज़ें ध्यान में रखनी है, जब पाकिस्तान वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करेगी अलग टीम सिलेक्शन बनेगा, इंग्लैंड वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करेगी भाई साहब अलग टीम सिलेक्शन बनेगा। सिर्फ आपको ये चीज़ समझनी है और ये चीज़ अगर आपने समझ ली तो आप लोग डेफिनेटली इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन खुद से भी कर पाओगे। अब चलते दोस्तों अपने टीम सिलेक्शन पे। विकेट कीपिंग सेक्शन में सबसे पहले एमी जोन्स, दूसरी ऑप्शन आपके पास में मुनीबा अली। अगर आपको देखो टोटली सेफ खेलोगे तो, क्योंकि वुमेन का मैच है भाई, बड़े रिस्क आप लोग वैसे भी नहीं उठा सकते, वुमेन का मैच ऑलरेडी वैसे ही आपके लिए थोड़ा सा रिस्की मैच रहेगा, तो आप लोग हाई सिलेक्शन प्लेयर के साथ में जाओगे, आपके लिए चीज़ें थोड़ा ज़्यादा बेनिफिशियल रहेंगी। लेकिन लो सिलेक्शन प्लेयर में भी आप लोग उन प्लेयर को रख सकते हो जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, बाकी फालतू के प्लेयर पे आपको ट्राई नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो एमी जोन्स की बात करें, एक बढ़िया प्लेयर है और लास्ट मैच की बात करें तो ये आई थी भैया ऑलमोस्ट यहाँ पे फोर्थ डाउन पे बल्लेबाजी करने और सत्ताईस गेंद के अंदर सैंतीस रन की एक बढ़िया पारी आई थी। अब दूसरी चीज़ ध्यान से सुनना, देखो एमी जोन्स आपके लिए टोटली सेफ ऑप्शन है, चाहे इंग्लैंड वुमेन्स पहले बल्लेबाजी करने उतरे चाहे सेकंड बल्लेबाजी करने उतरे, ये प्लेयर आपकी टीम में रहेगी। लेकिन अगर इंग्लैंड वुमेन्स ने करी पहले बल्लेबाजी तो आप लोग एमी जोन्स से थोड़ा सा अच्छे स्कोर की एक्सपेक्टेशंस कर सकते हो। लेकिन अगर सेकंड बल्लेबाजी करी इंग्लैंड वुमेन्स ने तो भाई आप लोग शायद इनका स्कोर आपके उतना कम ना आए और शायद इनको उतने रन करने का मौका ना मिले। बट फिर भी ये प्लेयर इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट बल्लेबाजी सेकंड बल्लेबाजी दोनों में आप लोग अपनी टीम में बैक करके चलोगे। मुनीबा अली नॉर्मली देखोगे काफ़ी अच्छी प्लेयर है, लेकिन देखो ये उतना तेज गति से रन नहीं कर सकती, ये मैं आपको पहले क्लियर कर दूं। अगर ये रन करे भी, मान लीजिए इसने तीस रन भी करे ना, तो वो तीस रन भी आपको पच्चीस तीस गेंद में ही दिखेंगे। वो चीज़ नहीं कि भाई पंद्रह बीस गेंद में ये तीस पैंतीस रन की पारी खेल दे, उस लेवल की प्लेयर नहीं है। सो अभी मैं स्मॉल लीग के अकॉर्डिंग इनको प्रेफर नहीं करूंगा, बट सेकंड डाउन इनका बल्लेबाजी ऑर्डर रहेगा और लास्ट मैच में भी ये केवल दस ही रन कर पाई थी। Batting section Heather Knight important, last match के हीरो रही थी इंग्लैंड वुमेन की टीम की साइड से। बल्लेबाजी के अंदर सेकंड डाउन पे बल्लेबाजी उनचास रन की पारी मात्र चौवालीस गेंद के अंदर, काफी बढ़िया प्लेयर है। फर्स्ट बल्लेबाजी सेकंड बल्लेबाजी दोनों में इंपॉर्टेंट रहेगी। Differential pick captaincy vice captaincy specially जब पहले बल्लेबाजी इंग्लैंड वुमेन्स करने उतरेगी। उसके बाद में डैनियल वर्ड, देखो लास्ट मैच नहीं चली, लेकिन ये खतरनाक प्लेयर है भाई साहब, ये तगड़ी हार्ड हिटर प्लेयर है, छह ओवर के पावर प्ले का पूरा बेनिफिट उठा सकती है। ओपनिंग बल्लेबाजी करेगी, लास्ट मैच स्टार्ट नहीं मिला, सिर्फ एक ही रन कर पाई थी। लेकिन इस मैच में क्या करोगे आप लोग अपनी टीम में चाहो तो डिफरेंशियल पिक में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी यानी कि ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में captain vice captain Danielle Wyatt को अपनी टीम में जरूर से बैक करके चलोगे। स्मॉल लीग की टीम ग्रैंड लीग की टीम दोनों में लेके चलोगे, चाहे इंग्लैंड वुमेन्स फर्स्ट बल्लेबाजी करे चाहे सेकंड बल्लेबाजी, ये प्लेयर आपकी टीम में डायरेक्ट आनी चाहिए। उसके बाद में देखो सिद्रा अमीन, लास्ट मैच की अगर बात करें तो एक स्टार्ट मिला था बट उसको बड़ी पारी में कन्वर्ट नहीं कर पाई। ओपनिंग बल्लेबाजी लास्ट मैच में केवल नौ ही रन थे, फिलहाल मैं इनको प्रेफर नहीं करूंगा स्मॉल लीग के पर्पज से। देखो एम बाउचर एक बार फिर से ओपनिंग बल्लेबाजी देंगे इंग्लैंड वुमेन के लिए, और लास्ट मैच इंग्लैंड वुमेन के दोनों जो ओपनर्स थे ना वो दोनों फ्लॉप गई थी, ठीक है, किसी ने भी रन नहीं करे। बाउचर ने चार, डैनियल वाइट ने सिर्फ एक, मतलब दोनों ओपनर्स टोटल मिला के पांच ही रन कर पाई। लेकिन ये दोनों प्लेयर तगड़ी प्लेयर है भाई साहब, एक बार फिर से बाउचर को बैक करोगे, चाहो बाउचर को ड्रॉप कर सकते हो कब, जब इंग्लैंड वुमेन पहले गेंदबाजी करे, क्योंकि इनके जगह फिर आप लोग चाहो तो एक एक्स्ट्रा गेंदबाज को भी रख सकते हो। लेकिन बल्लेबाजी में प्लस पॉइंट रहेगा भाई साहब, ये ध्यान में रखो। सिलेक्शन भी कम है, अच्छी ट्रम्प कार्ड ऑप्शन बन के जा सकते हैं। अगर बीस तीस रन की भी पारी खेल दी ना तो वो बीस तीस रन का जो डिफरेंस रहेगा ना वो भी आपको एक तरफा विन करवा सकता है। तो बाउचर आपके लिए एक अच्छी ट्रम्प कार्ड ऑप्शन है, ध्यान में रख के चलना। मैं अपनी टीम में फिलहाल जरूर बैक करूंगा। उसके बाद में नीचे आओगे, देखो समाज ने लास्ट मैच में अच्छी पारी खेली पाकिस्तान वुमेन्स के लिए, जिसमें देखो वन डाउन बल्लेबाजी करते हुए इन्होंने पैंतीस रन करते मात्र चौबीस गेंद के अंदर। मतलब वो चीज़ इस बंदी ने दिखाई कि भाई इनके अंदर कैपेबिलिटी तो आपको देखने को मिलेगी, किसी भी सिचुएशन में अच्छे रन करके दे सकती है। अब लास्ट मैच अगर अच्छी पारी आई, इस मैच में भी उस लेवल की पारी आएगी उसकी उम्मीद मत रखना, लेकिन फिर भी अगर आपको थर्टी सिक्स परसेंट सिलेक्शन के साथ में चलना है तो भाई साहब आप लोग अपनी टीम में जरूर बैक कर सकते हो। उसके बाद में रहेंगे फ्रेया कैंप, जिन्होंने इंग्लैंड वुमेन के लास्ट मैच में देखोगे तो भाई ऑलमोस्ट यहाँ पे थर्ड डाउन बल्लेबाजी करी थी, बट ये खाता नहीं खोल पाई थी। फर्स्ट बल्लेबाजी में जरूर ट्राई करना, सेकंड में चाहो तो ड्रॉप करके रिस्क उठा सकते हो, कोई इशू नहीं है। बाकी चॉइस आपके ग्रैंड लीग की टीम में तो फिर भी आप लोग चाहो तो बैक कर सकते हो। उसके बाद में देखोगे फिरोजा ओपनिंग बल्लेबाज है पाकिस्तान वुमेन्स के लिए। लास्ट मैच में देखोगे पंद्रह गेंद में सत्रह रन इन्होंने करे थे, एक आध कैचेस पकड़ी, उसकी वजह से ये चालीस पॉइंट करके गई थी। लेकिन मैं अभी कोई भी ओपनर पाकिस्तान वुमेन्स का बैक नहीं करूंगा। परवेज की बात करें फोर्थ डाउन बल्लेबाजी दे सकती है और लास्ट मैच में भी चार ही रन थे, फिलहाल बैक नहीं करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में आओगे सबसे पहले निदा डार, पाकिस्तान वुमेन्स के सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे बड़ी प्लेयर। उसके बाद में रहेंगे भैया फातिमा सना, जो कि बल्लेबाजी के साथ में आपको गेंदबाजी में भी अच्छे पॉइंट्स करके दे सकती है। और लास्ट मैच की भी बात करें तो फातिमा सना ने पूरे चार ओवर डाले थे, अड़तीस रन इनको पड़े, बट अनफॉर्चुनेटली इनको विकेट नहीं मिला, वो एक अलग चीज़ है। लेकिन इस मैच में भी विकेट निकाल सकती है भाई, बैटिंग में भी आपको अच्छा बैकअप देके जाएंगे। तो पाकिस्तान वुमेन की सबसे दो बड़ी प्लेयर निदा दार और भैया फातिमा सना। निदा दार तो एक ऐसी प्लेयर है जो कि थर्ड डाउन बल्लेबाजी, आपके लिए बैटिंग बैकअप, चार ओवर गेंदबाजी, लेकिन लास्ट मैच में निदा दार ने पूरे चार ओवर गेंदबाजी नहीं करवाई, वो चीज़ मुझे समझ नहीं आई, क्योंकि केवल इन्होंने दो ओवर गेंदबाजी करवाई थी, लेकिन ये पूरे चार ओवर करने वाली गेंदबाज है और पाकिस्तान के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है अगर फिलहाल इस टीम के हिसाब से बात करी जाएगी तो मेरे अकॉर्डिंग यार इनको पूरे चार ओवर करने चाहिए। Differential pick captaincy vice captaincy कर सकते हो। फातिमा सना बढ़िया विकल्प आपके लिए रहेंगी। लास्ट मैच में गेंदबाजी में तो विकेट नहीं मिले, लेकिन बल्लेबाजी में देखोगे बीस गेंद में सोलह रन की एक पारी इनके बल्ले से आई थी, छोटी पारी थी बट ये फिफ्थ डाउन बल्लेबाजी करने आई थी। एलिस कैप्से लास्ट मैच में फ्लॉप थी बट फिर भी बैक करेंगे, वन डाउन बल्लेबाजी, तगड़ी हार्ड हिटर प्लेयर है। ज़रूरत पड़ेगी इंग्लैंड वुमेन्स की टीम को भाई साहब, इंग्लैंड वुमेन्स इनके साथ में गेंदबाजी में एक से दो ओवर भी निकलवा सकती है। हालांकि लास्ट मैच एक सिंगल ओवर भी इन्होंने नहीं किया था। अगर कैप्सा इस मैच में एक आध ओवर गेंदबाजी करेगी तो बाकी किसी गेंदबाज के भी ओवर कट हो जाएंगे, वो भी ध्यान में रखोगे, ठीक है। उसके बाद में डीन और यहाँ पे देखो गिब्सन, दोनों इंपॉर्टेंट है। दोनों इंपॉर्टेंट क्यों है, उसका सबसे बड़ा रीजन ये कि भाई दोनों की दोनों गेंदबाजों ने लास्ट मैच में ना चार ओवर अपने कंप्लीट करे गेंदबाजी के अंदर, जहाँ पे गिब्सन ने देखोगे तीन ओवर डाल के तीस रन, विकेट इनको मिला नहीं। चार्लेट डीन ने पूरे चार ओवर करवाए थे, एक विकेट इनके नाम था। जबकि गिब्सन की बात करें तो गिब्सन ने बल्लेबाजी में भी अच्छे खासे रन मारे लास्ट मैच में, और ये फिफ्थ डाउन बल्लेबाजी करना थी जहां पे 21 गेंद के अंदर इकतालीस रन की काफ़ी बढ़िया और काफ़ी तगड़ी पारी इनके बल्ले से आई थी। मतलब बल्लेबाजी गेंदबाजी दोनों में अपना बड़ा रोल प्ले करके गई थी, बट बल्लेबाजी थोड़ा नीचे थी। फर्स्ट बल्लेबाजी इंग्लैंड वुमेन करेगी तब आप लोग डी गिब्सन को डिफरेंशियल यानी कि ट्रम्प कार्ड ऑप्शन में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, क्योंकि भाई बल्लेबाजी में भी रन्स करने के चांस रहेंगे, लेकिन गेंदबाजी करेगी तो सिर्फ गेंदबाजी बेस पे अगर पाकिस्तान वुमेन्स ने बड़े रन्स नहीं करे और इंग्लैंड को एक अच्छा स्टार्ट मिला तो गिब्सन की बल्लेबाजी तो आएगी भी नहीं, ये ध्यान में रखना, ठीक है। तो फिलहाल ये पांचों जो प्लेयर रहेंगे मैं बैक करके चलूंगा। नेट सीवर ब्रंट खेलेगी इस मैच में, डायरेक्ट टीम में आ जाएगी, फिर आपको ज़्यादा चीज़ें सोचने की ज़रूरत नहीं है। बॉलिंग सेक्शन में सोफी एक्लेस्टन पूरे चार ओवर बल्लेबाजी में अच्छा खासा हाथ आजमा के गई लास्ट मैच में ग्यारह गेंद में उन्नीस रन पूरे चार ओवर गेंदबाजी देंगी। और स्पिन क्वालिटी में देखोगे तगड़ी आपको गेंदबाज मिलेगी जो पूरे चार ओवर करके गई थी लास्ट मैच में, एक विकेट इनके नाम था, ठीक है। सादिया इकबाल ने बढ़िया गेंदबाजी करवाई थी, लेकिन ये देखो इंपॉर्टेंस कब ज़्यादा बनेगी जब फर्स्ट गेंदबाजी अगर पाकिस्तान वुमेन्स करती है, सेकंड गेंदबाजी करेगी ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि सिलेक्शन देखोगे सिर्फ ये लास्ट मैच के बेस पे इनका आपको सेवेंटी एट परसेंट दिखेगा। अगर आपको ये प्लेयर चाहिए ना तो फिर आपको यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन में या फिर बैटिंग सेक्शन में मियामी बाउचर को ड्रॉप करके आप लोग सादिया इकबाल को भी बैक कर सकते हो, ये चॉइस आपकी रहेगी। जो चीज़ें रहेंगी बिल्कुल सही आपके लिए, आपको वो सारी बताते हुए चलूंगा। लोरेन बेल को देखो फिलहाल मैं अपनी टीम में बैक करूंगा, यहाँ से मेरा मन है भाई सारा गैलन को भी टीम में बैक करके चलने का। अब सारा गैलन को अगर मुझे बैक करना है तो फिर या तो मुझे देखो ऑलराउंडर सेक्शन से किसी एक प्लेयर को, या तो मैं चाहूँ फातिमा सना को यहाँ से ड्रॉप करके सारा गैलन को रख लूँ, या फिर मैं यहाँ से देखो अपनी टीम में मियामी बाउचर को टीम से बाहर करके मैं यहाँ पे अब आप लोग देखोगे तो फातिमा सना के साथ में भी जा सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं आपको एक बड़ा प्लेयर ड्रॉप करना पड़ेगा, ठीक है। लोरेन बेल जो कि फास्ट गेंदबाजी और इस बंदी के पास में ना स्विंग आपको इनिशियल ओवर में काफ़ी बढ़िया देखने को मिलेगा और इनके चलते पाकिस्तान वुमेन्स के अर्ली विकेट गिरने के भी चांसेस थोड़े से हाई रहेंगे, ये ध्यान में रखो, ठीक है। सरा गैलन जो कि मिडल में पूरे चार ओवर गेंदबाजी देके जाएंगे, लास्ट मैच में भी चार विकेट लिए थे, इंपॉर्टेंट पिक है, जरूर बैक करके चलेंगे। उसके बाद में देखो टी हसन रहेगी भाई, यहाँ पे शामीन रहेंगी, उतनी इंपॉर्टेंट प्लेयर मैं नहीं समझूंगा। यहाँ से देखो वाकस अख्तर को लेना चाहो ना तो ले सकते हो, क्योंकि भाई लास्ट मैच में ठीक ठाक गेंदबाजी करवाई, चार ओवर में बीस रन देके दो विकेट से, लेकिन वो विकेट इनिशियल ओवर में मिले थे, हर मैच में शायद उस लेवल की क्वालिटी गेंदबाजी आपको ना दिखे, तो ये ध्यान में रखोगे। मतलब कहीं ना कहीं देखो आपको या तो बैटिंग सेक्शन पे थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा या फिर भैया बॉलिंग सेक्शन पे चीज़ें थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करके चलनी पड़ेगी। मतलब दो से तीन बड़े प्लेयर आपको ड्रॉप करने पड़ेंगे, चाहे आप लोग बैटिंग सेक्शन से कर दो, चाहे आप लोग ऑलराउंडर सेक्शन के कर दो, या फिर आप लोग यहाँ से क्या करोगे भाई, देखो एलिस कैप से इन प्लेयर को तो ड्रॉप नहीं कर सकते, बैटिंग सेक्शन से बाउचर अगर आपको नहीं चाहिए तो आप लोग फातिमा सना के साथ में जा सकते हो, बिकॉज ये गेंदबाजी के साथ में बल्लेबाजी भी आपको देके जा सकती है। तो इस प्रकार की रोटेशन आप लोग खुद से भी कर पाओगे, कोई इशू नहीं है। तो फिलहाल मेरे जो ग्यारह प्लेयर की टीम है दोस्तों वो बन के क्रिएट हो चुकी है, जो कि मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर आ चुके हैं। इंग्लैंड वुमेन पे मैंने थोड़ा ज़्यादा फोकस कर रखा है because England women's favourite team रहेगी, ये ध्यान में रखो। मियामी बाउचर फिर से बता दूं ट्राई कर सकते हो, चॉइस आपके, या तो भाई कैप्से को ही ड्रॉप करके रिस्क उठा लो, बाउचर को टीम में रख लो, ये चॉइस आपके रहेगी, किसी भी प्लेयर पर रिस्क उठा सकते हो। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी आपके पास में देखो सबसे बेस्ट ऑप्शन में हीथर नाइट रहेंगी, यहाँ से आप लोग निदा दार को ट्राई कर सकते हो, सोफी एक्लेस्टन बढ़िया विकल्प है, यहाँ से आप लोग गिब्सन को ट्राई कर सकते हो। ये चार पांच प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। यूनिक अगर आपको खेलना है तो आप लोग यहाँ से ट्राई करो डैनियल वॉइड को, तगड़ी और हार्ड हिटर प्लेयर रहेंगी। उसके बाद में ट्राई कर सकते हो लोरेन बेल को, ये भी काफ़ी बढ़िया गेंदबाज है, यहाँ से चार्लेट डीन को ट्राई कर सकते हो। ये दो से तीन प्लेयर आपके लिए थोड़ा सा यूनिक ऑप्शन रहेंगी कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की। अकॉर्डिंग टू टॉस अगर एक दो चेंजेस करने पड़ेंगे Telegram Channel पर आपको अपडेट कर दूंगा, comment सेक्शन में लिंक है, जाके ज्वाइन जरूर से कर लेना। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर से ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज़ आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।